नमस्ते दोस्तों, मैं अनीता और मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ आटे और मावे की हेल्दी पिन्नी। इसे आप विंटर स्पेशल भी कह सकते हैं। इसे आप एक महीने तक रख सकते हैं और विंटर में आप इसका आनंद उठा सकते हैं गर्म दूध या चाय के साथ। ये आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है और विंटर में होने वाली बहुत सारी बीमारियों से आपको बचाता है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो ज़रूर ट्राई करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बनाना शुरू करते हैं आटे की हेल्दी पिन्नी। इसके लिए मैंने गोंद लिया है। ये देखिए, किसी भी जनरल स्टोर पे आपको आसानी से मिल जाएगा और साथ ही मैंने घी लिया है। तो सबसे पहले कढ़ाई को मैंने गैस पे रख दिया है और इसमें एक बड़ी चम्मच मैंने घी डाल दिया है। उसके बाद मैंने इसमें एक बड़े चम्मच गोंद डाल दिया है। तो यहाँ पे ध्यान रखना है कि आपको गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम रखना है। अगर आपने घी को बहुत ज़्यादा गर्म कर दिया तो गोंद एकदम से ऊपर से सिक जाएँगे और अंदर से कच्चे रहेंगे। इसलिए अगर आपको गोंद को बिल्कुल अच्छे से भूनना है तो गैस का फ्लेम मीडियम रखिए और उसके बाद गोंद को डालकर इसको चलाते हुए इस तरीके से भून लेना है। तो यहाँ पे ये देखिए, जो गोंद थे वो साइज़ में डबल हो गए हैं और बहुत अच्छे से फूल रहे हैं। अगर आप इस तरीके से तरीके से गोंद को भूनते हैं तो बहुत अच्छे गोंद तैयार होते हैं। तो इस तरीके से ये देखिए, अब बिल्कुल भून चुके हैं तो हम इसे निकाल लेंगे। और इस तरीके से जितने भी हमने गोंद लिए हैं फ्राई कर लेंगे। फ्लेम को मीडियम रखिएगा और गोंद को फ्राई कर लेना है। उसके बाद ये सारे गोंद फ्राई हो चुके हैं। यहाँ पे कुछ मैंने मेवे लिए हैं जिसको काट लिया है बारीक टुकड़ों में। तो इसको आप चाहें तो अलग से घी से फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको बहुत आसान तरीका बताऊँगी जो आगे आप देखेंगे। अब इसके लिए सबसे पहले मैंने एक कप घी लिया है 250 ग्राम और एक बाउल आटा लिया है। आटा आधा किलो लिया है मैंने। तो कढ़ाई में, उसी कढ़ाई में मैंने घी डाल दिया है और जैसे ही घी गर्म हो गया है इसमें मैंने एक चम्मच बेसन लिया है। बेसन डालने से इसमें बहुत अच्छा सौंधापन आता है, बहुत अच्छी खुशबू आती है। तो इसलिए इसमें मैंने एक चम्मच बेसन डाल दिया है। यहाँ पे मैं चक्की वाला आटा इस्तेमाल कर रही हूँ। ध्यान रखिएगा कि जो हम गेहूँ का आटा ले रहे हैं लड्डू बनाने के लिए वो मोटा होना चाहिए। अगर आटा मोटा नहीं है तो इस स्टेज पे आप एक चम्मच सूजी भी डाल सकते हैं घी में। तो अब एक कटोरी जो हमने आधा किलो आटा लिया है उसको डाल देंगे और उसके बाद इन सबको मिक्स करके हम भूनेंगे जब तक कि इसमें एक अच्छा कलर ना आ जाए और इसमें से अच्छी सी खुशबू ना आने लगे। ये देखिए, लो फ्लेम में हमने इसे भून लिया है और जैसे जैसे हम इसे भून रहे हैं इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आने लगती है और इसका रंग भी थोड़ा चेंज होने लगता है। तो ये देखिए, यहाँ पे इसका रंग भी चेंज हो चुका है और ये अच्छे से भून चुका है। इसमें से थोड़ा थोड़ा घी भी अलग होने लगा है।
तो लो फ्लेम में इसको भूनें, बहुत अच्छी खुशबू आएगी। और उसके बाद इसमें मैंने जो ड्राई फ्रूट्स लिए हैं उसको डाल दूँगी। तो एक कटोरी बादाम लिया है बारीक कटे हुए, एक कटोरी मैंने काजू लिया है, एक कटोरी मैंने खरबूजे के बीज लिए हैं जिसको मगज भी बोलते हैं, एक कटोरी मैंने पिस्ता लिया है, इसको भी बारीक कट कर लिया है और एक कटोरी मैंने डेसिकेटेड कोकोनट यानी नारियल का भूरा लिया है और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और साथ ही इसमें मैंने आधी कटोरी किशमिश डाल दी है। इन सबको डालने के बाद हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और जैसे ही आप इनको मिक्स करेंगे, इसमें इतनी ज़्यादा हीट होती है, इतनी ज़्यादा गर्माहट होती है कि ये ड्राई फ्रूट्स अपने आप इसमें भुन जाते हैं। तो इसके बाद हमें गैस का फ्लेम बंद कर देना है इनको मिक्स करने के बाद। अब यहाँ पे मैंने एक चम्मच सौंठ का पाउडर लिया है। सौंठ का पाउडर इसको और हेल्दी बनाता है और विंटर में होने वाली बहुत सारी बीमारियों से हमें सुरक्षित रखता है, तो इसलिए हम यहाँ सौंठ का पाउडर डाल रहे हैं। यहाँ पे मैंने बड़ी इलायची ली है, बहुत अच्छी खुशबू आती है इससे लड्डू में और स्वाद भी आता है और सौंफ लिया है। तो दोनों के अपने अपने फ़ायदे हैं। तो सबसे पहले इलायची को हम क्रश करके इसमें से जो दाने हैं वो निकाल लेंगे और सौंफ के साथ इसको दरदरा कूट लेंगे। खलबट्टे में हम इसको कूट रहे हैं, आप चाहें तो इसको मिक्सी में भी डालकर दरदरा मोटा पीस सकते हैं। इसमें मैंने एक इलायची को छील कर डाला है और इस तरीके से इसको मोटा कूट लिया है। सौंफ और इलायची से बहुत अच्छी खुशबू आएगी और साथ ही इनके अपने हेल्थ बेनिफिट हैं, तो ज़रूर इसको मिक्स करिएगा। सर्दियों में ख़ासकर आप अगर इस तरीके से पिन्नी बनाते हैं सौंठ, सौंफ और इलायची को डालकर, तो आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। अब इन सबको मिक्स करके हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब जो हमने गोंद भून कर रखा था उसको खलबट्टे में डाल दिया है और इस तरीके से क्रश कर रही हूँ। बहुत आसानी से ये क्रश हो जाता है। तो ये देखिए, आप चाहें तो इस तरीके से सारे गोंद को क्रश कर सकते हैं या फिर आप हाथों से भी क्रश कर सकते हैं। जो आसान तरीका आपको लगे आप उससे कर सकते हैं इसको। तो यहाँ पे ये देखिए, इस तरीके से मैं दिखा रही हूँ, हाथों से भी आसानी से क्रश हो जा रहा है, बिल्कुल पाउडर बन जा रहा है इसका। तो सारे गोंद हम इसमें मिक्स कर देंगे। मुझे ये आसान तरीका लगता है, लेकिन तभी ये होगा जब आपने गोंद को अच्छे से मीडियम फ्लेम में फ्राई किया होगा। अगर आप हाई फ्लेम में फ्राई करेंगे तो बीच में गोंद में गांठ सी रह जाएगी, जो खाने में भी अच्छी नहीं लगेंगे। तो ये देखिए कितने आसानी से इनका चूरा बन जा रहा है।
अब इसको हमें ठंडा करना है। तो ये ठंडा हो चुका है। अब इसको मैंने एक बड़े प्लेट में ट्रांसफ़र कर दिया है ताकि जब हम इसमें मीठा मिलाएँ तो मिक्स करने में आसानी हो। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने एक कटोरी मैंने भूरा लिया है। ये गुड़ का पाउडर होता है, इसे शक्कर भी कहते हैं, कई नामों से जाना जाता है। इसको डाल दूँगी। यहाँ पे मैंने एक कटोरी आटा लिया है तो एक कटोरी भूरा ले रही हूँ। ये बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं होगा क्योंकि इसमें मैंने ड्राई फ्रूट्स भी बहुत सारा मिलाया है और गोंद भी मिलाया है, तो ये मीठे को अच्छे से बैलेंस कर देगा। अगर आपके पास भूरा नहीं है तो आप चीनी का जो टगार आता है उसका भूरा आता है वो ले सकते हैं, या फिर गुड़ को बारीक क्रश करके भी डाल सकते हैं। बीच-बीच में जो गोंद के टुकड़े आ रहे हैं उसको भी हाथों से क्रश कर दें। और उसके बाद इसके ऊपर से मैंने एक बड़े चम्मच देसी घी डाल दिया है। बहुत अच्छा स्वाद आ जाता है। अगर आप एक चम्मच देसी घी ऊपर से डालते हैं तो लड्डू का स्वाद, पिन्नी का स्वाद दुगना हो जाता है। तो अब छोटे-छोटे पोर्शन लेकर हम आटे की पिन्नियाँ तैयार कर लेंगे। गुड़ से बहुत हेल्दी ऑप्शन हो जाता है, तो कोशिश करें कि आप इसमें गुड़ का पाउडर या गुड़ का इस्तेमाल करें। और ये देखिए, यहाँ पे मैंने एक छोटा बनाकर तैयार किया है। साइज आप अपने हिसाब से अपनी पसंद के रख सकते हैं और एक दूसरा साइज का बनाकर मैं दिखा रही हूँ। तो इस तरीके से जो भी हमने पिन्नी तैयार करनी है वो तैयार कर लेंगे इस मिक्सचर से। और तैयार है विंटर स्पेशल आटे और मावे से भरपूर पिन्नी। ये बहुत ही हेल्दी है, इसमें सौंठ है, सौंफ है और इलायची है, जो बहुत ही हेल्दी बनाता है और बहुत सारी बीमारियों से दूर रखता है। तो आप इसे गर्मा-गर्म चाय या हल्दी वाले दूध के साथ लें। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो ज़रूर ट्राई करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जल्दी मिलती हूँ अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।